Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे गोल्ड का एनालिसिस फॉर नेक्स्ट वीक। तो let's start with the monthly chart. तो फ्राइडे के दिन गोल्ड जो बंद हुआ है वो 52,878 पे लगभग 360 पॉइंट लॉस के साथ बंद हुआ है। और जैसे मैंने कहा था, यहाँ अभी प्रॉफिट बुकिंग चालू है। जो गोल्ड के हमारे टारगेट थे वो सभी अचीव हो चुके हैं और यहाँ शायद हम एक डीपर करेक्शन भी देख सकते हैं, क्योंकि जो भी टारगेट आने थे वो आ चुके हैं और यहाँ जो है तो शायद अभी लिक्विडेशन का टाइम है। यहाँ मोस्ट ऑफ the investor और जो ट्रेडर है वो मोस्टली प्रॉफिट बुक करना चाहेंगे, जिसकी वजह से गोल्ड प्राइसेस पे प्रेशर आएगा और हो सकता है कि हम फिर से जो है तो लोअर लेवल जो जहाँ से स्टार्ट किया था वो हमें देखने को मिल जाए। तो मंथली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि लास्ट मंथ जो है तो हमने 6.5% का गेन देखा था 3000 रुपीज़ का। इस महीने अभी ट्रेड कर रहे हैं लगभग 2100-2200 रुपये के गेन के साथ 4% अप, और ऊपर के लेवल से अच्छा खासा हमने रिट्रेसमेंट आते हुए देखा है। तो ये दिखाता है कि यहाँ लिक्विडेशन हो रहा है। यहाँ जो मार्केट में वोलेटिलिटी है इक्विटी commodity मार्केट में, उसके वजह से जो मार्जिन कॉल ट्रिगर होंगे तो उनको जो कंपनसेट करने के लिए मोस्ट ऑफ the trader या फिर इन्वेस्टर जो है तो उनका गोल्ड का जो पोजीशन रहता है वो लिक्विडेट करते हैं, क्योंकि आप फिजिकल गोल्ड रख सकते हो और जिनके पास भी इन्वेस्टमेंट है गोल्ड का तो वो जो लॉसेस रहते हैं उनको ऑफसेट करने के लिए वो गोल्ड में जो है तो प्रॉफिट बुक करते हैं, या फिर जो भी आपको MTM देना पड़ता है उसके लिए मोस्ट ऑफ the जो बड़े ट्रेडर्स या इन्वेस्टर रहते हैं वो गोल्ड को लिक्विडेट करते हैं, तो उसकी वजह से गोल्ड पे प्रेशर आ सकता है। यह जो इन्वेस्टर है, जैसे मैंने कहा था, जो भी जिन्होंने नीचे के लेवल पे इन्वेस्टमेंट किया था उन्हें मेरे तरफ से सलाह रहेगी, और ये मेरा पर्सनल व्यू है कि प्रॉफिट बुक करना चाहिए, क्योंकि जो टारगेट थे वो आ चुके हैं, या फिर से आपको एंटर करने का मौका मिलेगा लोअर लेवल पे। अगर ये सिचुएशन बहुत ही बैड होती है तो आपको गोल्ड में भी अच्छा खासा लिक्विडेशन देखने को मिल सकता है, और गोल्ड अगर उस लिक्विडेशन में 42,000 या 40,000 पे आता है तो वह आपको गोल्ड जो है तो भर भर के लेना चाहिए with a longer term horizon. आपको फिर से उसमें जो है तो वहाँ से लगभग 2x to 2.5x gain देखने को मिल सकते हैं with a 3 to 5 years view. अभी देखते हैं वीकली चार्ट। तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हो कि इस वीक जो है तो गोल्ड ट्रेड क्लोज कर रहा है लगभग 319 पॉइंट के गेन के साथ, मगर ऊपर के लेवल से हम जो है तो अच्छा खासा जो है तो रिट्रेस हो चुके हैं, और ऊपर के जिन्होंने टॉप पे बाय किया होगा उन्हें अच्छा खासे लॉसेज जो है तो बियर करने पड़ रहे हैं। और इसीलिए मैंने कहा था कि यहाँ जो है तो ऊपर के लेवल पे प्रॉफिट बुक करना बहुत ही अच्छी जो है तो स्ट्रैटेजी रहेगी। नीचे जो है तो आपको फिर से नीचे के लेवल देखने को मिल सकते हैं और अगर यहाँ लिक्विडेशन आता है तो बहुत ही रिकॉर्ड लो भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ जो ट्रेडर है उन्हें दोनों तरफ से ट्रैप करने की कोशिश करेगा गोल्ड। तो ऊपर के लेवल पे मैं मोस्टली सेल करने की सोचूंगा, मगर यहाँ वोलेटिलिटी की वजह से जो है तो हम शॉर्ट कैरी नहीं करेंगे। इंट्राडे में शॉर्ट के पोजीशन या फिर जो मौके है वो ढूंढेंगे और इंट्राडे में ही क्लोज करेंगे। यहाँ जो है तो जहाँ से ओपन हुआ था उसके नीचे क्लोज हुआ है, इसकी वजह से रेड कैंडल है, मगर हम as compare to last week closing हम जो है तो लगभग पॉजिटिव में क्लोज कर रहे हैं। और यहाँ ये जो कैंडल बन रही है ये दिखाती है कि शायद हम जो है तो एक टेम्परेरी टॉप बना चुके हैं ऑन वीकली चार्ट। अगर नेक्स्ट मूव आना है गोल्ड में तो वो आएगा लगभग 55,000 56,000 के ऊपर ही। अगर उसके ऊपर निकलता है गोल्ड तो फिर आप जो है तो 80-85,000 के भी लेवल जो है तो गोल्ड में एक्सपेक्ट कर सकते हो। मगर फिलहाल के लिए मुझे लगता है कि गोल्ड जो है तो यहाँ थोड़ा सा रिट्रेस हो सकता है और यहाँ हम मोस्टली बेरिश साइड पे पोजीशन लेंगे अगर ट्रेड करना है तो। और जो भी इन्वेस्टमेंट है वो ऑलरेडी हम प्रॉफिट बुक कर चुके हैं। हम फिर से जो है तो नीचे के लेवल का वेट करेंगे, नीचे के लेवल से फिर से हम जो है तो फिजिकल गोल्ड या फिर ETF में फिर से आप SIP या फिर लमसम एडिशन स्टार्ट कर सकते हो। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे इस महीने की जो टारगेट थे वो सभी अचीव करने के बाद अभी गोल्ड जो है तो करेक्शन और कंसोलिडेशन फेज में जा रहा है। और यहाँ नीचे जो सपोर्ट जोन लग रहे हैं, मुझे लगता है कि गोल्ड में अगर अच्छा खासा लिक्विडेशन आता है तो हम 50,500 50,500 और नीचे फिर से 48,400 के लेवल जो है तो गोल्ड में देख सकते हैं। यहाँ मेरा सेल ऑन राइज व्यू रहेगा और ये sell on rise view mostly intraday के लिए ही रहेगा। I will not carry any short for positional view. Mostly I will take a short in intraday and close it in intraday also. तो जैसे मैंने कहा था यहाँ जो है तो कल हमने अच्छा खासा वोलेटिलिटी देखा, नीचे के लेवल जो है लगभग 52,200 के लेवल देखे और ऊपर जो है तो 53,200। तो एक ही दिन में हमने 1000 पॉइंट का रेंज देखा है। तो ये दिखाता है कि वोलेटिलिटी कितनी है मार्केट में। और यहाँ mostly I will prefer sell on rise strategy. नीचे मुझे लगता है कि गोल्ड शायद शॉर्ट टर्म में 50,500 और 48,500 400 के लेवल जो है तो टेस्ट कर सकता है। ऊपर के तरफ जो रेजिस्टेंस रहेंगे अभी वो रहेंगे 53,600 और जो है तो मेजर रेजिस्टेंस रहेगा लगभग 55,000 के अराउंड। तो इन लेवल पे अगर मिलता है इंट्राडे में तो सेल करने की कोशिश करेंगे।
और मोस्टली मुझे लगता है कि नीचे के लेवल हम एक के बाद एक देख सकते हैं। यहाँ अगर गोल्ड में लिक्विडेशन आता है तो हमें अच्छे खासे लोअर लेवल भी देखने को मिल सकते हैं इन पैनिक। तो वो लेवल जो है तो फिर वहाँ से एक शॉर्ट कवरिंग रैली भी आएगी, तो उन लेवल का वेट कीजिएगा। अगर आपको शॉर्ट टर्म स्विंग लॉन्ग लेना है तो भी हम जो सपोर्ट है वो पहले टेस्ट होने देंगे और उसके बाद में फिर लॉन्ग लेने की सोचेंगे, जो आप पोजिशनली कैरी कर सकते हो। फिलहाल मेरी जो सलाह रहेगी और मेरी जो पर्सनल स्ट्रेटेजी रहेगी सेल ऑन राइज। और यहाँ जो है तो जो इन्वेस्टर है उन्हें मैं फिर से सलाह देता हूँ, अगर आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया तो बिल्कुल प्रॉफिट बुक कीजिए। मेरे हिसाब से आपको फिर से जो है तो गोल्ड में नीचे के लेवल पे एंट्री करने को मिलेगी। ये जो गोल्ड ETF या फिर फिजिकल गोल्ड में जो इन्वेस्ट करते हैं उनके लिए ये सलाह है, ना कि फ्यूचर ट्रेडर के लिए। तो I hope so कि ये जो एनालिसिस है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी आप अगर मेरे साथ कमोडिटी ट्रेड करना चाहते हो तो you can join my premium service, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ जाइए, ज्वाइन कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.